देखिए, कानून पास हो गया, लोग विरोध कर रहे हैं। बीजेपी का यह कहना है कि भारत की जनता चाहती है कि यह कानून रहे, भारत की जनता चाहती है कि एनआरसी हो और CAA हो। उस पर उन्होंने कहा है कि नहीं, भारत की जनता ये नहीं चाहती, इसलिए तो भारत की जनता सड़क में प्रदर्शन कर रही है। भारत की जनता CAA और ना, नागरिकता कानून को, एनआरसी को नहीं चाहती है और इनका दावा कि वो चाहती है।
बोल लिया आपने, ना आपको भारत की सरकार पे भरोसा है, ना भारत के राष्ट्रपति पे भरोसा है, ना अपने राज्य के गवर्नर पे भरोसा है, ना भारत के हाई कोर्ट, ना कि भारत के हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा आपको, और न सुप्रीम कोर्ट में है ना मामला।
तो इसलिए इसलिए चैलेंज है, इसलिए चैलेंज है। अरे भाई, इसलिए बीजेपी को चैलेंज है, बीजेपी को चैलेंज है कि आ, आप आप जो है अल्टीमेटम करा लीजिए, भारत के हर एक जनता से पूछ लीजिए, भारत की जनता से आप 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 टेस्ट करवा लीजिए।
आप यूएन जाने की बात करें, नहीं नहीं, आप जनमत संग्रह कैसे कराएँगे हमारे देश के अंदर? कमाल की बात करते हैं आप।
ममता बनर्जी का चैलेंज है, ममता बनर्जी ने चैलेंज किया कि आप कहते हैं कि भारत की जनता चाहती है, तो आप पूछ लीजिए भारत की जनता से।
Sudhanshu Trivedi, ये तो ये तो कमाल हो गया।
एक इंडिपेंडेंट लोग रहे, इंडिपेंडेंट मशीनरी के सामने भारत की हर एक जनता बोल दे, भारत की जनता वोट दे देगी कि हाँ उन्हें एनआरसी चाहिए या CAA चाहिए, वो वो जनता स्पष्ट कर देगी।
तो फिर आप अपने हर फैसले में बंगाल की जनता से पूछते हैं। अभी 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 लोकसभा का चुनाव हुआ था, आपकी हालत पतली हुई है वहां पर, आपकी जनता ने आपको रिजेक्ट कर दिया, क्या मानेंगे क्या? पांच साल के लिए सरकार चुनी जाती है या छह महीने में जनमत संग्रह होते हैं?
बीजेपी नहीं बोलेगी, बीजेपी नहीं बोलेगी कि जनता क्या चाहती है, जनता खुद बोलेगी कि जनता क्या चाहती है।
मजाक कर रहे हैं क्या आप लोग? पश्चिम बंगाल के अंदर आप, आप पश्चिम बंगाल के अंदर आपकी पॉलिटिकल हार हुई लोकसभा चुनाव के अंदर, क्या करिएगा?
जनता क्या चाहती है वो वो प्रदर्शन दे रही है सड़क में उतर करके, सड़क में उतर करके जनता ने प्रदर्शन किया है और जनता ने कहा है कि उन्हें भारत, उन्हें नागरिकता बिल नहीं चाहिए।
पश्चिम बंगाल में आपकी आ, की लोकसभा आ, लोकसभा चुनाव में पश्चिम बंगाल में आपकी हार हुई, क्या करिएगा? जनमत संग्रह कराएँगे क्या पश्चिम बंगाल में?
बीजेपी का यह पुराना आदत है कि अपनी सोच को दूसरे पे थोप देना, चाहती है डिवाइसिव पॉलिसी, डिवाइसिव politics करना है, बीजेपी को डिवाइड एंड रूल करना है, बीजेपी को भारत को भारत को बांट देना है और अपनी सत्ता बनाए रखना है।
ममता बनर्जी कितनी फेमस है, ममता बनर्जी, ममता बनर्जी हिंदू मुसलमान में फर्क करती है, कराएँगे जनमत संग्रह? सरकार पे भरोसा नहीं, सरकार पे भरोसा नहीं, सुप्रीम कोर्ट पे भरोसा नहीं। अरे अपने पे तो भरोसा रखिए, देश की जनता पे तो भरोसा रखिए। कुछ भी बोलते हैं आप लोग, इलॉजिकल होने की एक हद होती है।
इसलिए वो कहती है कि भारत की जनता ये चाहती है। अगर भारत की ये जनता चाहती है तो आप जो है रेफरेंडम करवा लीजिए, पता चल जाएगा भारत की जनता ये बिल चाहती है कि नहीं चाहती है।
लॉजिकल बात करिए, आप प्रोफेसर आदमी है भैया। Sudhanshu, Sudhanshu जनमत संग्रह कराइए यूएन ले जाकर।
अरे भैया, आप कहते हैं ना कि भारत की जनता ये चाहती है, तो भारत की जनता जो है, नहीं नहीं, आप सुन लीजिए, आप, मैं फिर से कह देता हूं, सुन लीजिए, समझ लीजिए।
ये नई नई डिमांड है, ममता बनर्जी की डिमांड है, मुख्यमंत्री पश्चिम बंगाल की डिमांड है ये। हुआ हुआ डेढ़ मिनट हो गया, डेढ़ मिनट हो गया, मेरे पास बाकी मेहमान भी है।
चैलेंज ये है कि आपका आपका कहना है, आ, अरे भैया आ, आप तो बीच में कहते जा रहे हैं ना, आप तो बीच में कहते जा रहे हैं।
Shoaib Jamai काफी देर से नहीं बोले, इंतजार करिए। Sudhanshu Trivedi
सवाल यह है कि भारत की जनता क्या चाहती है?
बोलूंगा, हो गया सर, प्लीज आपने अपनी बात को रखा।
भारत की जनता जो चाहती है वो भारत की जनता कह रही है सड़क में उतर करके।
Please sir, can we put audio on off?
आप कहते हैं कि नहीं भारत की जनता चाहती है CAA
Sudhanshu, Sudhanshu make your point please, thirty second Sudhanshu, stick to time limit.
भाई मुझे समझ में नहीं आता कि पढ़े लिखे आदमी होकर तौसीफ खान बोल क्या रहे हैं। अरे भारत की जनता जो चाहती है, चुनाव के समय पार्टियां अपना मैनिफेस्टो लेके आती हैं, घोषणा पत्र में एक एक चीज लिखती हैं कि हम इन मुद्दों के आधार पे आपका वोट चाह रहे हैं, और हमने लिखा था हम एनआरसी करेंगे, और जनता ने हमें 303 का बहुमत दिया। अब ममता बनर्जी जो कि अपनी लोकसभा में लड़ाई हार कर अब जो वारिस पठान कह रहे हैं, इसलिए वारिस पठान जो कह रहे हैं, अब वो फ्रस्ट्रेशन किसमें है?
रही है, इसलिए बीजेपी की सहयोगी प्रदर्शन कर रही है कि उन्हें नहीं चाहिए एनआरसी।
फ्रस्ट्रेशन ममता बनर्जी में दिख रहा है कि यूएन में लेके जाओ। यह फ्रस्ट्रेशन की इंतहा है जनाब, इंतहा है, बौखलाहट और खिसियाहट की हद है कि आप कह रहे हैं यूएन में लेके जाओ। अरे भैया, बांग्लादेश पाकिस्तान नहीं बोल रहा है, ये बोल रहे हैं। अरे शेख हसीना से ज्यादा तो आज कट्टरपंथियों के साथ ममता बनर्जी खड़ी हुई हैं, और उनको दिख गया कि लोकसभा चुनाव में उनका पत्ता साफ और विधानसभा में वो जा रहे हैं, इसलिए इस प्रकार की बात कह रहे हैं। और मैं एक और बात कहना चाहता हूं, जब एक तरफ हमारे पैनलिस्ट ये कह रहे हैं कि बवाल करने वाले एलिमेंट छात्रों के बीच में आ जा रहे हैं, तो हम कहना चाहेंगे भाई अगर ये सच है, अगर ये सच है तो आईएसआई के डिजाइन का
हुआ हुआ 40 सेकंड Shoaib Jamai. शोएब ठीक है ठीक है हुआ time
भाई मुसलमानों ने
कैरियर क्यों बनना चाह रहे हैं
time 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 limit को
बिल को अगर नहीं
भाई?
फॉलो करिए सर, टाइम लिमिट को फॉलो करिए।
पढ़ा है तो आप ही समझा दीजिए।
Shoaib Jamai Shoaib Jamai बोलिए।
जी, अभी बार बार Sudhanshu Trivedi जी कह रहे हैं, Amish Devgan बार बार Sudhanshu Trivedi कह रहे हैं कि मुसलमानों ने बिल को नहीं पढ़ा है क्योंकि वो जाहिल हैं। आप ही समझा दीजिए ना, पढ़े लिखे महानुभाव, ये बताइए sub section C clause number two point number two जो अबेटमेंट का जो क्लॉज है वो, हाँ हाँ तो वही तो मैं कह रहा हूं, यही तो प्रॉब्लम है, वही तो प्रॉब्लम है
अरे उसमें मुसलमान शब्द ही नहीं है, इसीलिए तो मैं कह रहा हूं ना, आप जैसे लोग जो बवाल कर रहे हैं, मुस्लिम वर्ड ही नहीं है उसमें कहीं।
Sudhanshu ji allow him to make his point.
sir, वही तो प्रॉब्लम है, वही तो वो, अरे हमने पढ़ा है, हमने पढ़ा है ना, हमने पढ़ा है सर।
आहा, अच्छा आपने पढ़ा है, अच्छा आपने पढ़ा है, आपने पढ़ा है, कौन सा वाला पढ़ा है?
प्रोफेसर साहब मुझे ये बताइए कि जो, जो ते, दो सुन लीजिए, आप जब आ, आप सवाल सुनेंगे, एक राष्ट्रीय प्रवक्ता को शोभा नहीं देता ये, राष्ट्रीय प्रवक्ता को, राष्ट्रीय प्रवक्ता को शोभा नहीं देता।
2015 वाला या आज वाला, कौन सा पढ़ा है बताइए ना। यही तो मैं कह रहा हूं, किसी ने नहीं पढ़ा, खाम खाम भड़काए चले जा रहे हैं। उसमें भारत के मुसलमानों का क्या संबंध है? सिर्फ पाकिस्तान के मुसलमानों की बात है, उसका भारत के मुसलमानों से क्या संबंध है? वो लाइन मुझे बता दीजिए जहां भारत के मुसलमानों का जिक्र हो।
मुझे ये बताइए, मुझे ये बताइए, जिन हिंदुओं के नाम एनआरसी में नहीं आएंगे उनको ये बिल बचाएगा या नहीं बचाएगा? बताइए।
एनआरसी का हिंदू मुसलमान से कोई संबंध नहीं है, यह केवल पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोगों से संबंध है।
जिन, जिन हिंदुओं के नाम, अच्छा तो फिर तेरह, भाई साहब ये मुझे बताइए,
सीएबी का, CAA का, एनआरसी का कोई संबंध नहीं है बाहर वालों से।
ते, तो तेरह लाख, तेरह लाख जो हिंदू, तेरह लाख हिंदू घुसपैठिए जो हैं, तेरह लाख जो हिंदू घुसपैठिए हैं
आप मुझे बताइए ना, आप बांग्लादेशी पाकिस्तानी मुसलमानों के हक में खड़े हैं क्या? उनको नागरिकता नहीं मिलेगी, आपका उनसे क्या लेना देना है? मुझे जवाब दीजिए।
Waris Pathan,
उनको बाहर करेंगे आप?
Waris Pathan को मैं लेके आना चाहता हूं।
मैं पूछ तो रहा हूं, तेरह लाख जो Hindu
ठीक है Shoaib Jamai, you made your point, it's
देखिए कौन
घुसपैठिए उसको बाहर
been 2 minutes. Shoaib Jamai, you
घुसपैठिया है और कौन
करेंगे क्या?
made your point.
शरणार्थी है, हमें अच्छी तरह पता है।
Sudhanshu Trivedi hold on.
शर्म आनी चाहिए आपको कि अगर आप कहते हैं कि हिंदू घुसपैठिए है जो साढ़े तेईस परसेंट से तीन परसेंट हो गए, जिसके लिए पूरा यूनाइटेड नेशन जिसकी अभी आपकी चिल्ला चिल्ला के कह रही ममता बनर्जी, वो यूएन ने क्या कहा है कि पाकिस्तान में मुसलमानों के साथ क्या होता है।
जवाब नहीं है आपके पास Sudhanshu Trivedi, आपके पास जवाब नहीं, आपको, आपके पास जवाब नहीं। हिंदू घुसपैठिया घुसपैठिया नहीं है और मुसलमान घुसपैठिया घुसपैठिया है। शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।
और ये हम नहीं कह रहे हैं, तरुण
धर्म के बुनियाद पर जो है आप
Rehmani साहब ठीक है,
गोगोई ने कहा 20
धर्म के बुनियाद पर
तस्लीम रहमानी,
अप्रैल 2012 को मनमोहन सिंह को लेटर लिख के कि
घुसपैठियों को बांटते हैं।
तौसीफ खान और तस्लीम रहमानी, तौसीफ, तस्लीम रहमानी,
पाकिस्तान के हिंदू, बौद्ध, सिख, उनके साथ क्या हो रहा है, उनको नागरिकता देनी चाहिए।
जवाब नहीं है आपके पास।
आप कांग्रेस सही है या आप सही बताइए?
मैंने जो
एक
जो
सवाल किया उसका जवाब दीजिए
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड,
कांग्रेस ने कहा
आप, अगर आप
तस्लीम रहमानी,
वर्ड बाय वर्ड वो हम कह रहे हैं,
बहुत पढ़े लिखे हैं तो।
डॉक्टर मनमोहन सिंह, एक सेकंड,
जो मनमोहन सिंह ने कहा वर्ड
ये फर्जी डिग्री लेकर के
ऑडियो डाउन।
बाय वर्ड हम कह रहे हैं।
सरकार चलाने वाले हमें समझा रहे हैं।
जी जी Sudhanshu, Sudhanshu hold on,
कह रहे हैं कि वो
आज जिस अंदाज
Sudhanshu hold on.
Pakistan के हिंदू
से देश की जनता
Tasleem Rehmani,
घुसपैठिए।
बाहर निकली है, मैं सीधे कहना चाहता हूं, देश की जनता से पूछा जाए क्या इस सरकार में विश्वास है या नहीं है?
डॉक्टर मनमोहन सिंह ने 2003 में क्यों बोला था कि प्रताड़ित हिंदू सिखों को नागरिकता मिलनी चाहिए? 2003 में क्यों बोला था डॉक्टर मनमोहन सिंह ने सदन में, क्यों बोला था ये?
अरे डॉक्टर मनमोहन सिंह ने यह नहीं कहा था कि मुसलमानों के अलावा सबको मिलनी चाहिए।
और आज आप लोग अफवाह का बाजार क्यों गर्म कर रहे हैं?
आप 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 अपना बाजार हिंदू मुसलमान की दुकान बंद कीजिए Amish Devgan. आज भारत खड़ा हुआ है और भारत के लोगों को ये प्लेबसाइट करना चाहिए कि आज की सर, आज की सरकार में उसे विश्वास है या नहीं है, आज की सरकार में विश्वास है या नहीं है, ये होना चाहिए जनमत संग्रह।
अरे ये मनमोहन सिंह ने खोली थी। अरे मनमोहन सिंह ने खोली थी तस्लीम रहमानी। ये दुकान मनमोहन सिंह ने खोली थी। ये दुकान मनमोहन सिंह ने खोली थी। ये दुकान प्रकाश करात ने खोली।
मन जी मनमोहन सिंह ने ये नहीं कहा था कि मुसलमानों के अलावा
ये दुकान मैं बताता हूं आपको तस्लीम
अवनीश अवस्थी
सबको नागरिकता दो।
रहमानी, आप तो लगातार झूठ बोल
अरे
अवस्थी जी को स्क्रीन पे लीजिए।
रहे हैं।
मनमोहन सिंह जी ने भी ये नहीं कहा था, ये नहीं कहा था मनमोहन सिंह ने कि मुसलमानों के अलावा सबको नागरिकता दो,
मैं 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 Amish Devgan, मैं एक वक्तव्य पढ़ के सुना रहा हूं
हाँ,
ये नहीं कहा
और मैं ये
अमीश जी, मैं इनको कुछ
था।
तस्लीम रहमानी को कहता हूं कि ये
पढ़ के सुनाना चाहता हूं।
नहीं, मैंने पढ़
बताइए किस
अमीश
रखा है,
पार्टी के नेता का है।
जी, मैं इनको पढ़ के सुनाना चाहता हूं।
ज्यादा ज्ञान मत दीजिए, हमने पढ़ रखा है, बहुत ज्ञान देने की जरूरत नहीं है।
मैं एक मैं एक वक्तव्य पढ़कर सुना रहा हूं।
सुधांशु एक सेकेंड,
आपका ज्ञान बहुत अधूरा है, आपका ज्ञान अधूरा है।
एक वक्तव्य लोकसभा में दिया गया 12 फरवरी 1964 को।
मनमोहन सिंह जी ने ये नहीं कहा था कि मुसलमान के अलावा सबको दे दो नागरिकता।
वो वक्तव्य सुन लीजिए और आप लोग बताइए, तमाम देश के दर्शक बताइए ये किस पार्टी के नेता का है। वो वक्तव्य है, things are going to be done against Hindus in Pakistan, those who are coming and those who have come here before are called
जवाब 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 तस्लीम Rahmani.
अरे हिंदू मुस्लिम के अलावा कभी भारत की बात करोगे
refugees. They are not refugees. They
ठीक है, ठीक
अवजीरेश, कभी भारत की बात करोगे
have to have a home to be provided.
ठीक है सर, आपने बोला
This is a country which should be home
या हिंदू हिंदू Hindu चल...
सर, आपने बोल
for them.
अरे हिंदुओं ने नकार दिया,
दिया जवाब।
नहीं नहीं, ये किसका है ये वक्तव्य?
हिंदुओं ने नकार दिया। ये हमेशा हिंदू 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 चिल्लाते हो।
ये वक्तव्य किसका है?
कभी भारत की बात करो, कभी भारत की बात करो, Bharat के वक्तव्य की बात करो, भारत के, भारत के वक्तव्य की बात करो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात करो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की बात करो।
ये वक्तव्य किसका है? ये वक्तव्य है Hiren Mukherjee, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के नेता, कम्युनिस्ट पार्टी के नेता हीरेन मुखर्जी लोकसभा में कह रहे हैं सिर्फ हिंदुओं पर हो रहा है अत्याचार। ये कम्युनिस्ट पार्टी के नेता का है।
अरे भाई, आप कभी भारत की बात भी कर सकते हैं।
और मैं एक बात और बता दूं तस्लीम रहमानी, आपकी सहयोगी पार्टी तौसीफ खान
भारत, आप जानते हैं भारतीयता किसे कहते
जी जी जी।
को कि शारदा और नारदा पर भी जरा रेफरेंडम करा।
हैं? आप जिनेश जी, आप जानते हैं।